Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है ना गाइस, वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और मैं आशा रखती हूँ कि ये टॉपिक बहुत हद तक आपको क्लैरिटी देगा। ये टॉपिक है कि what is approaching your life very fast. Okay, so हम देखेंगे कि क्या-क्या फील्ड्स में आपके एडवांसमेंट हो सकते हैं, क्या प्रोग्रेस आ रहा है आपके लिए। जनरली लोग बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी महसूस ही करते हैं कि भविष्य में क्या है, तो आज का रीडिंग उसी विषय पे है। बहुत कुछ चीज़ क्लियर हो सकता है। ऑफ कोर्स प्लीज़ रीडिंग को लास्ट तक देखें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम में फॉलो करें। इंस्टाग्राम का आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है। You can also follow my second channel, उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो। नाउ बेसिकली ये जो रीडिंग है ये Timeless है for all signs and it's a collective reading. आप याद रहिएगा कि अगर कोई साइंस मुझे पर्टिकुलरली दिखे तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, एज वेल एज आप जानते हो कि मैं नक्षत्र के ऊपर भी बताती हूँ, ओके, ताकि आपको और आसानी से मतलब क्रिस्टल क्लियर आपको रीडिंग मिले, ओके। तो चलिए without any delay let's start. I have use blue candle today, okay. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, what is approaching in the life very fast, क्या आ रहा है, ओके। हम्म, दिख रहा है कहीं ना कहीं पे, अ, हो सकता है, it is possible for some of you कि किसी किसी का हो सकता है कि मैरिज पोस्टपोन हुआ है या एंगेजमेंट पोस्टपोन हुआ है, या इस तरह से हो सकता है कि कहीं ना कहीं पे आप किसी भी चीज़ को लेके मायूस हो presently, maybe related to your career, जिस यूनिवर्सिटी में जिस जॉब के लिए शायद अप्लाई किए थे, हो सकता है कि वो पोस्टपोन हुआ है लेकिन कैंसिल नहीं हुआ है। यहाँ पे, अ, मुझे कुछ इस तरह से नंबर्स दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा नाइन दिखाई दे रहा है। जनरली नाइन्थ हाउस जो होता है नवम, ठीक है, जिसको स्थान माना जाता है एस्ट्रोलॉजी में, वो जो है ना, अब बताओगे कि एस्ट्रोलॉजी क्यों बता रहे हो आप, आप सुनो पहले, ठीक है गाइस, ओके। तो वहाँ पे क्या होता है ना, नाइन्थ हाउस जनरली एक एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट में होता है हायर एजुकेशन का होता है, उसका एथिक्स का, उसका कर्म का, ठीक है, हायर पर्पस ऑफ लाइफ का। तो जनरली जो धर्म होते हैं, जो हमारे कर्म होते हैं जनरली उसको माना जाता है नाइन्थ हाउस से रिप्रेजेंट होता है। सो कहीं ना कहीं पे आप देखोगे कुछ ही दिनों के बाद कुछ लोग हो सकता है कि स्पिरिचुअलिटी के ऊपर, धर्म के ऊपर, ठीक है, इंसानियत के ऊपर और आपके ज़्यादा से ज़्यादा लगाव होना स्टार्ट हो जाए। एंड डेफिनेटली कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है आपके लिए डिवाइन टाइमिंग भी बहुत ज़्यादा क्लोज आ रहा है और प्रॉक्सिमिटी मतलब प्रॉक्सिमिटी मतलब बहुत ज़्यादा आसपास है। कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं पे आपका लिटरेचर लेके अगर कुछ पैशनेट हो आप लोग, ठीक है, लिटरेचर को लेके, लिटरेचर मतलब साहित्य, ठीक है, उसमें हो सकता है कि आप उसको लेके पढ़ाई कर रहे हो या स्टडीज़ करने वाले हो या हायर स्टडीज़ किसका एमए हो सकता है इन इंग्लिश, एमए हो सकता है आर्ट, हिस्ट्री, इस तरह का सब्जेक्ट्स में, मतलब हायर स्टडीज़ दिखाई दे रहा है। आप क्लियरली देखो यहाँ पे आइसक्रीम है, मैं कुछ नहीं बोलूँगी, यहाँ पे देखो आइसक्रीम है। आइसक्रीम कब खाया जाता है? ऑफकोर्स गर्मी के समय खाया जाता है एंड डेफिनेटली कुछ खुशी की मौका आता है तभी ना हम डेफिनेटली सेलिब्रेट करते हैं। तो खुशी आपके लिए आ रहा है, यहाँ पे टर्टल भी आ रहा है। कुछ बर्डन सब अभी भी कैरी कर रहे हो। आज बहुत ज़्यादा क्लियर इमेजेस मुझे दिख रहा है कहीं ना कहीं पे। आज मैं तो बहुत ज़्यादा मेडिटेट भी कर रही थी। एनीवे ऑल राइट, मुझे दिख रहा है बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे हो सकता है जो चीज़ आप क्रैक करना चाहते थे, मतलब जो चीज़ आप हासिल करना चाहते थे, कुछ पोजीशन, पावर, हो सकता है कि आप अभी भी आईने के सामने खड़े होते हो या दरवाज़ा या खिड़की के सामने खड़े होते हो और आपको लगता है कि कुछ जीवन में इस तरह के सिचुएशंस है जो आपने मिस कर दिया है, ठीक है, डेफिनेटली। और देखो जब भी मैंने आपको बताया यहाँ पे एक इमेज आया एंड यहाँ पे एक आईना आया, शीशा आया, ये कोई नहीं, मतलब ये ये मैं बिल्कुल भी देखो यहाँ पे देखो, दिस इज़ अ मिरर, यहाँ पे एक लेडी है या कोई मैन है and this person is holding the mirror. तो मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुझे दिख रहा है यहाँ पे कहीं ना कहीं पे एक कुछ लोग यहाँ पे पाइसिस हो सकते हैं, कुछ लोगों को यहाँ पे हो सकता है कि वर्गो हो, ऐसे सारे साइंस के लिए ही है, फिर भी मैं बता देती हूँ, ठीक है। कुछ लोग मुझे लग रहा है इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हो आप लोग, जहाँ पे आपको हो सकता है एक लोकेशन पे आप रहो, रहो ही ना, ठीक है, आपको इधर उधर इधर उधर भागना पड़ेगा, ठीक है, करियर के लिए यह हो सकता है after marriage you will travel. कहीं ना कहीं पे आपने कभी महसूस किया है, इस आइसक्रीम को देख के लग रहा है मुझे कुछ, सपोज आप समुंदर के सामने गए हो और बहुत ज़्यादा कूल, ठीक है, ब्रीज जा रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा ठंडा हवा है, ठीक है, महसूस कर रहे होगे, और आपके हाथ में एक ग्लास है वो भी जूस का या कोई भी ड्रिंक्स का, so you'll feel the vibes. आपके अंदर जो वाइब्रेशन है कहीं ना कहीं पे बहुत प्रेशराइजेशन के वजह से या हो सकता है कि पास्ट एनर्जीज के वजह से आपके जो आ, जिस तरह से बोल बोला जाता है ना कि clearance, okay, of your you can say detoxification, ठीक है, तो उस तरह से जिस तरह से बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन होता है उस तरह से आत्मा का भी क्लेंसिंग होता है। तो कहीं ना कहीं पे अगर आप जाते हो कुछ जगह पे तो उसके लिए डेफिनेटली You will feel cleansed from the soul ठीक है? आत्मा का लेवल और जब हमारे आत्मा बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाता है, हमारे बॉडी डिटॉक्सीफाई हो जाता है तो हमें अपने जो लक्ष्य है, उससे पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पे फाइव सेवन नाइन फोर ये सारे नंबर स्पेसिफिकली नाइन तो बहुत ज़्यादा दिख रहा है मुझे। नाइन किसी का डेट ऑफ़ बर्थ हो सकता है लाइफ पाथ नंबर हो सकता है एटीन हो सकता है ट्वेंटी सेवेंथ हो सकता है इंपॉर्टेंट डेट हो, ठीक है? ऑल राइट मुझे लग रहा है कोई आपको डेफिनेटली अप्रोच करने वाले हैं बट कुछ लोगों के लिए वो अलग सा ही हो सकता है, अलग सा जगह पे वो रहते हो, ठीक है, या हो सकता है कि पहले आपके साथ रिश्ता फिक्स हुआ था, लेकिन कनेक्शन बीच में से पोस्टपोन हो गया या कुछ हो गया, फिर से आपके साथ, ठीक है, ये reconnected definitely will feel okay कुछ लोग के ऑनलाइन के थ्रू मे बी डिफरेंट मीडियाज़ के थ्रू आपके पास कोई कनेक्शन आ सकता है फ्रेंडशिप से स्टार्ट होगा। शायद आपको इस तरह से नहीं लगेगा कि ये जो है ना, देखो फ्लेम बढ़ रहा है। नहीं लगेगा कि ये रिश्ता आपके लिए है, आपको लगेगा this is just a casual friendship but वो कब जाके एक सीरियस रिलेशनशिप में कन्वर्ट हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। डेफिनेटली मुझे इस तरह से भी लग रहा है कुछ लोग स्वीट्स में या कैंडीज इस तरह का चॉकलेट मैन्युफैक्चरिंग इस तरह का कोई स्वीट रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ में हो सकता है कि आप लोग को स्टार्ट करो मे बी अ स्टार्टअप या एंटरप्रेन्योरशिप समथिंग लाइक that या ऑनलाइन आपको स्टार्ट कर रहे हो और बहुत ज़्यादा कामयाबी आपको हासिल हो रहा है। यहाँ पे कोई डेफिनेटली कुंभ राशि है एक्वेरियस है यहाँ पे। ओके आप लोग क्रिएटिव बहुत ज़्यादा हो, आपके जो माइंड है ना डेफिनेटली कुछ ही समय के बाद में भी within nine days nine weeks के बाद ही ना आपका प्रोग्रेशन धीरे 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 आ रहा है, ठीक है? और आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, ठीक है? और कुछ मौके आपके पास आ सकते हैं जिनका लाभ आपको लेना है। But this is a general prediction I cannot say it in a determined way but मुझे लगा। जनरली आप देखोगे ना कि आपके जो वैल्यूज़ है मोरल है, उससे लोग आकर्षित हो रहे हैं, उससे लोग प्रभावित हो रहे हैं और आप बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स को, बहुत ज़्यादा लोगों को जो भी आपके वर्क प्लेस से रिलेटेड है, उन लोगों को अपने आप, ठीक है, आपके लिए डेफिनेटली वो बहुत ज़्यादा महसूस करेंगे कि you are a essential part of the team ठीक है? Okay and definitely you will grow high in your life जो मुझे दिख रहा है। कहीं ना कहीं पे आपके मॉम आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं, या आपके वाइफ हो सकता है अगर आप मेल हो, या आपके गर्लफ्रेंड हो सकता है, या सिस्टर हो सकते हैं। यहाँ पे एक फीमेल मुझे दिख रहा है कि जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे it will be around nine o'clock और it will be around ten thirty और थ्री ओ क्लॉक ठीक है?
और आप कुछ आ, मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे देखो कैन you see it यहाँ पे ना कुछ रेप्टाइल जैसा दिखा और किसी के ओ ओके it's like that अच्छा यहाँ पे ये है ना कि कोई आपको गोद में उठा रहे हैं। ओके इस तरह से हो सकता है ये आपके पार्टनर हो, अगर आप फीमेल है तो आपके पार्टनर हो सकते हैं। आपके पार्टनर है तो बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव ठीक है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है, लेकिन आपके साथ उनका जो रिलेशनशिप है काफ़ी ज़्यादा स्वीट होगा, काफ़ी ज़्यादा। ओके कुछ यहाँ पे सेवन आ चुका है seven number is there again seven is there कुछ लोग यहाँ पे ट्विन फ्लेम कनेक्शन पे है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा इस तरह का सिमिलर दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं पे you will be attracted automatically अच्छा। ऑलराइट आपके और बहुत ज़्यादा, आप जो है ना, हमारे जो शरीर है, उससे क्या होता है ना, हमारे जो स्पिरिट है सोल है, उससे और होता है। एक एक पर्सन का aura feel different different so definitely it is going to be very much positive from now onwards और आप भी पॉजिटिव थिंकिंग करना स्टार्ट करोगे, जिसकी वजह से आपको पार्टनरशिप्स भी पॉजिटिव मिलने वाले हैं एंड डेफिनेटली आपके साथ ये जो धोखा, ठीक है, फिर कमिटमेंट ना देना किसी का, वो सब यू यहाँ पे है you letter है यहाँ पे। ओके सी हॉर्स दिखाई दे रहा है। सी हॉर्स एक तरह का क्रीचर है एनिमल है, जो समंदर में रहते हैं ऑफ़ कोर्स एंड डेफिनेटली अगर सी हॉर्स है तो कुछ अजीब सा, कुछ यूनिक सा connection definitely you are going to attract और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके ज़िंदगी में ऑटोमेटिकली इस तरह से मैनिफेस्ट हो रहा है। बार बार बियर गॉबलेट दिखाई दे रहा है। बियर गॉबलेट एक तरह का ग्लास होता है। So you can imagine it's like the ace of cups where a new chapter is opening for you अगर हम इस तस्वीर को देखें two love birds are there can you see that two love birds are coming very close okay very beautiful I saw that और मुझे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव महसूस हुआ। अभी थोड़ा सा हम ओरेकल कार्ड से देख लेते हैं guys so universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, उनके ज़िंदगी में what is heading their way very soon two two is okay divine destiny I told you मैंने आपको ये भी बताया था कि कुछ लोग अपने डेस्टाइन टाइम या आपके जो डिवाइन टाइमिंग है उससे काफ़ी ज़्यादा करीब हो। Pillar of light I told you आपके और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने वाला है पॉजिटिव थिंकिंग भी आप करोगे नेगेटिव माइंडसेट से आपको रिलीफ मिल जाएगा, ठीक है? ओके डिवाइन सन चाइल्ड, इसलिए मैंने आपको बताया कि डेफिनेटली आपके जो sun is always related to the soulmate connection, तो ऑफकोर्स आपके जो सोलमेट है, सोल पार्टनर है, डेफिनेटली यहाँ पे आपके साथ उनका यूनियन होना ही लिखा है। एंड आपके जो बच्चे होंगे ना, that will be divine. Okay, अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो इस वक्त और इस रीडिंग को देख रहे हो तो डेफिनेटली ठीक है, ये Timeless है। जब भी आप देखोगे ना, तो अगर आपने ये चीज़ सुना है अपने कानों से, तो डेफिनेटली आपके जो चाइल्ड होंगे वो डिवाइन होंगे। That will be a special gift. कुछ लोग के बच्चे होते हैं, आप देखते ही हो, एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंट, मतलब बचपन से लेके उनके अंदर बहुत ज़्यादा मिरेकल्स होते हैं, गिफ्ट उनके पास आ जाता है। एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिंगिंग करते हैं या डांस करते हैं या मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं, कहीं ना कहीं पे स्टडीज़ में वो लोग खुद आईएएस को सिखाते हैं, इतना मैंने देखा है, ठीक है। So of course your child will be divinely gifted with some kind of talents, ठीक है। So this is all for about you. So I believe that you have loved it, and please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and, uh, claim the reading by 99, okay, 99 or triple nine. So here I'm ending the reading and we'll meet in the next video. Till then, take care of yourself और अच्छे से रहना, positive रहना। Thank you guys.